रूम से अमिताभ सिन्हा और दिल्ली से यतेंद्र शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमिताभ नमस्ते। अब मायावती भी घबरा गई, मायावती भी उतर गई, उन्होंने भी मोहन भागवत की टिप्पणी पर और उनकी स्टेटमेंट पर खुद की टिप्पणी की है। अब ज्यादा बोलने लगी हैं बहन मायावती, क्योंकि अब चुनाव सामने आ रहे हैं और उन्होंने भी अपने एरिया, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को घेरने की कोशिश की है।
आनंद, जिन्होंने चार साल मेहनत नहीं की जब सत्ता सत्ता में नहीं थे और अब चुनाव का समय आया है तो सत्ता बाहर आकर सड़क पर उतरने की बजाय अगर ऐसे हमले हो रहे हैं तो मुझे लगता है कि मोहन भागवत के बयान के परिप्रेक्ष्य में ही वो कम से कम BJP पर हमले की कोशिश हो रही है, पहली बात। दूसरी बात, ये इन बातों ने चुनावी माहौल को गर्मा दिया है। ये ओवैसी का रिएक्शन भी बता रहा है, ये मायावती का रिएक्शन भी बता रहा है। तीसरी बात, मोहन भागवत सरसंघ चालक ने जो अपने भाषण की शुरुआत में ही कह दिया था कि आज का भाषण उनका, जो उन्होंने कल भाषण दिया है, वो भाषण इमेज मेकओवर यानी छवि सुधारने के लिए या छवि अच्छी करने के लिए नहीं है। वो सिर्फ वो संदेश देना चाहते हैं जो बरसों से संघ देना देने की देने की कोशिश करता आया है। उन्होंने ये भी कहा वो किसी की विचारधारा को भी प्रभावित करना नहीं चाहते और यही संदेश संघ परिवार के मुखिया हैं, संघ के अपने लाखों अनुयायी हैं, संघ परिवार के में BJP, वीएचपी और इतने अनुषांगिक संगठन आते हैं जिसके करोड़ों, देश भर में माना जाए तो करोड़ों फॉलोअर्स हैं जो इन सरसंघ चालक परिवार के मुखिया की बातें सुनते हैं। तो मुझे लगता है कि जो कल का संदेश है राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के फोरम से, वो सब के लिए है। और ये जो डीएनए की बात हो रही है आनंद, ये सीधे सीधे ये है कि भारत में रहने वाला हर आदमी भारतीय है, हिंदुत्व हिंदू है, क्योंकि अगर अगर वो मुस्लिम हुआ है तो मध्यकालीन मध्यकाल में मुस्लिम का एडवेंट ऑफ मुस्लिम जिसे कहते हैं, मध्यकालीन मुस्लिम आए, उसके बाद धीरे धीरे हुआ है एकदम बिल्कुल।
देखिए, हिंदुत्व तो सोच है, हिंदुत्व हिंदुत्व तो सोच है, हिंदुत्व तो जीवन की एक प्रक्रिया है, यही बात कही जाती है, क्योंकि हिंदू धर्म अपने आप से डिफाइन नहीं है। और बात यह है कि अगर भारत का, भारत में रहने वाले हर किसी के पूर्वज एक हैं, डीएनए एक है, तो बंटवारा क्यों हुआ? हिंदुस्तान और पाकिस्तान क्यों हुआ? एक पंथ के नाम पर क्यों देश को तोड़ दिया गया? आज हिंदू कुश आज भी हमारे मैप में क्यों लिखा है? हिंदू कुश का मतलब ही यह है कि जहां पर हिंदुओं को काट दिया गया और जिन जिन हिमालय के पर्वतों से हिंदुओं का रक्त बहता था, तो इसको बदलने की बात क्यों नहीं की जा रही? यही सारे सवाल पूछे जा रहे हैं यतेंद्र। लेकिन क्या वो ओवैसी जो हैं वो ये बात कहेंगे कि रोहित और अंकित को काटने वाले कौन थे, दलितों को अपने घर से भगाने वाले कौन थे, नूरपुर में जो कर रहे हैं वो कौन थे? क्या वो भारतीय हैं? क्या वो भारत के खिलाफ नहीं है?
देखिए आनंद, जो राजनीति होती है वो सुविधा की राजनीति होती है और केवल अपने फायदे के लिए जो पॉइंट्स होते हैं, जो मुद्दे होते हैं वो उठाए जाते हैं। जब हमने केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी से इस पूरे मामले पर बात की, ओवैसी के मामले, ओवैसी ने जो ट्वीट किया उसके ऊपर बात की, तो उनका भी साफ तौर पर यही कहना था कि संघ को लेकर एक इमेज हमेशा बनाएगी कि वो एक धर्म के खिलाफ नफरत फैलाने का काम करता है और उसके व्याप पर वो एक बड़ा मुस्लिम वोट बैंक अपनी पार्टियों के लिए लेकर जाते हैं। जब संघ ने आकर उस स्थिति को इस इमेज को सुधारने की बात कही और जो स्थिति स्पष्ट की और सही तस्वीर पेश की, क्योंकि पहली बार नहीं है कि संघ प्रमुख मोहन भागवत या आरएसएस की तरफ से इस तरह का बयान आया। संघ प्रमुख पहले भी इस बार इस बयान को पहले भी दे चुके हैं कि डीएनए जो भी इस भारत में रहता है उन सबका डीएनए एक है, पूर्वज एक है। तो नकवा जो मुख्तार अब्बास नकवी साहब हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ऐसे लोगों की खेती, जो वोटों की खेती करते हैं, जो वोटों की फसल को काटने का काम करते हैं, उस पर रोक लग सकती है अगर आरएसएस की सच्चाई पता चल जाएगी। क्योंकि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने जो कल कार्यक्रम हुआ उसमें साफ तौर पर कहा कि हिंदू मुस्लिम एकता की बात जो की जाती है, जो राजनीति के माध्यम से जो एकता की बात की, जा, की जाती है वो भ्रामक है।
यतेंद्र, हिंदू मुस्लिम की नहीं, भारत की एकता है। भारत में जो रहता है वो भारतीय है।
जी।
लेकिन अमिताभ एक बात बताइए, असदुद्दीन ओवैसी किसी को किसी को मशवरा देने वाले कौन होते हैं? क्योंकि वो खुद सिर्फ एक ही कौम की बात करते हैं, वो खुद सबसे ज्यादा कम्युनल पॉलिटिक्स करते हैं। उन्होंने, उनकी पार्टी में कोई हिंदू है? उनकी पार्टी कभी किसी और कौम की बात करती है, सिर्फ एक पर्टिकुलर ग्रुप की बात करती है, तो वो कौन से सेक्युलर पॉलिटिक्स की बात करते हैं? उनका हवाला क्यों दिया जाए?
देखिए, यही ये हमें सोचना है कि हम उनको कितनी तवज्जो देते हैं, क्योंकि हैदराबाद से जीत कर आते हैं, वहाँ पे तमाम मुस्लिम भी आबादी है, भले ही वो बहुतायत में हो, वहाँ हिंदू की भी आबादी है, वोट वहाँ भले ही बढ़ते हों, लेकिन वो एक लोकसभा जीत कर आते हैं, देश के लोकसभा चुनाव में जीत कर आना है। लेकिन उनकी सबसे बड़ी है उनकी भाषा, उनकी शैली, जिस तरह से वो जिस तरह से वो ध्रुवीकरण की बात करते हैं, जिस तरह से BJP के ऊपर आरोप लगाते हैं, जिस तरह से मुस्लिम एकता की बात करते हैं, यही बात सरसंघ चालक मोहन भागवत ने कही है कि आज़ादी में के बाद पार्टीशन नहीं हुआ होता अगर भारत में खिलाफत आंदोलन नहीं शुरू हुआ होता। आनंद, इसको जोड़ा जाए तो इसी तरह के मूवमेंट को रोकने की बात सरसंघ चालक ने की है, इसी तरह का संदेश दिया है कि अगर लिंचिंग हो रही है तो लिंचिंग करने वाला हिंदू नहीं हो सकता, वो कोई क्रिमिनल हो सकता है, वो कोई बदमाश हो सकता है, उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई करने दो, वो हिंदू नहीं होगा। कहने का मतलब साफ है, हमारे पूर्वज हिंदू थे, हम सब सनातन धर्म के पालन करने वाले हैं, हिंसा हमारे स्वभाव में नहीं है, हमारे प्रकृति में नहीं है, इसलिए लिंचिंग को लेकर संघ या BJP पर हमें आरोप नहीं लगाना चाहिए, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे क्रिश्चियन, चाहे ईसाई हो, जो वो, वो भारत।
जो भारत की बात करते हैं वो एक भारत श्रेष्ठ भारत अखंड भारत की बात करते हैं। जिन्होंने बंटवारा की बात की तो क्या वो भारतीय थे कि नहीं थे? सीधा सवाल यही पूछना चाहिए कि 1946 की असेंबली इलेक्शन में मौलाना अबुल कलाम आजाद जो खड़े थे वो हारे क्यों थे, और मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग जीती क्यों थी? उनको वोट किसने दिए थे और उन्होंने किस बात की बात की थी? मोहन भागवत जो कह रहे हैं वो बात की थी या कोई और बात की थी? News18 India के वेबसाइट ने आज तक डॉट कॉम को पछाड़ा है। सारी खबरों को देखिए News18 India के वेबसाइट पर। Akhada मिलेंगे, एक छोटा सा ब्रेक, बने रहिए।